शात्रो देखेंगे एंजिनिंग ड्रॉइंग में यूज होने वाले इंस्टूमेंट के बारे में पड़ेंगे और देखेंगे कि वो इंस्टूमेंट कैसे काम करते हैं और उनको कैसे हम यूज कर सकते हैं तो ड्रॉइंग के मुख जो इंस्टूमेंट हैं इनमें हैं सबसे पहले मिनी डॉप्टर, इंस्टूमेंट वॉक्स, सैटिस्क्र, प्रोटेक्टर, प्रेंच कर्व, पैंसिल, इस्केल, डस्टर, जबर, ड्रॉइंग बोड क्लिप, ड्रॉइंग सीट, एंड ड्रॉइंग ब से आप आएंगी सायतों देखने सबसे पहले मीनी डॉक्टर मीन डॉक्तर क्या कहलाता है यह हमार पास यहां पर यह मीनी डॉप्टर है अज़ स्विंट है इसặt अल्वी डॉप्टर की जुब संधिया होता है इसका मुख काम यह राधी कि यह सिट के उपर किसी भी लाइन्स के पैर्रल ways करना इस में डॉक्टर के जो में उसेант वह में एकुरम यह पिविट प्लेट प्लेट है यह पैरल लाइन्स dollars आंप यह फैरल की लाइन्स chem Matt यह और सेंव्सका जो मुख्प हें हमारा स्ट पार्ट्स में डॉक्टर का यह o यह blades या इक स्केल्स एक दूसरे से यह 90 डिग्री पर इंकलाइन रहती है यह horizontal blade है और इसके 90 डिग्री वर्टिकल blades होती है यह blades जो है इस nut के थो इनको हम tight कर सकते हैं और यह यहां से जो है pivot points से यहां से जो हमारी blades है यह rotei'd हो सकती है कि इस मिनी डॉप्टर को पर कस देते हैं या डेक्ष पर करेंड डॉइंग बोड पर कस देते थे ये बाद हम इसको किसे सील को एक पॉइंट से किसी भी पॉइंट कराते हैं हम देखते हैं कि पर जो हमारी होरिजंटल बिलेट से हैं वर्टिकल बिलेट से उनका जो मुवमेंट हमेशा बना रहता है यह देखिए यह वर्टिकल बिलेट से यह यह इस परपस से मिनिय डॉप्टर का डेजाइन किया गया है कि मिनी डॉप्टर की जगह पर हम पहले दूसरे भी चोटे मोटे इंस्ट्रुमेंट यूज कर सकते हैं जैसे हमार पास यह रोलर स्केल है इस रोलर स्केल के हल्प से भी एक लाइन को सकते हैं व्र्ट इसमें इकुर्यसी बहुत कम होती है और साथ यसमें फटा-fट ये इसके लाबा एक और इंट्रूमेंट होता है मिनिडॉक्ट की जगह पर जो पहले यूज किया जाता था वह टी स्क्यार बोलते हैं ती स्क्यार में हमारे पास एक ब्लेड होती थी और उस एक ब्लेड के उपर एक टीक के सेप में उसका head हुआ करता था और उसकी help से भी हम parallels line की सकते हैं student दूसरा जो हमारे पास drawing instrument है उसमें हैं हमारे पास instrument box drawing instrument box यह हमारे पास drawing instrument box इस drawing instrument box में यह different type के instrument रखे हुए हैं इसमें हम देखेंगे कोल के देखते हैं इसमें यह compass है यह adjustable compass है यह बड़ा वाला compass है इसको divider भी हम बना सकते हैं और इसको compass भी बना सकते हैं परकार भी बना सकते हैं इसको यह परकार भी है compass भी है और divider भी है इसमें तीनों चीजे include हैं यह चोटा वाला है इसमें इसको हम adjust करके इसको portable है इसमें change हो सकता है इसमें यह जो है इसका जो second parts है इससे हम या तो परकार भी बना सकते हैं या फिर इसको divider बना सकते हैं जो भी हमारी requirement है उसके according हम इसको change कर सकते हैं इसके अलावा इसमें जो हमारे पास instruments हैं इंट्रूमेंट में यह हमारे पास एक अलग से attachment है इस attachment की help से जो हमारे पास normal pencil है इस pencil को हम इसमें यूज करके as a compass, as a divider या इस परकार हम इसको यूज कर सकते हैं इस type से यह pencil इसमें फट्च जाती है और इस pencil को हम इस attachment को हम यहाँ पर इसमें लगा सकते हैं और फिर यह pencil की हमारी normal pencil को भी एक compass की तरह usable कर सकता है या कर देता है यह देखिए इस type से देखिए तो यह जो है हमारा यह हमारी pencil usable हो जाएगी परकार की तरह इसके बाद इसका जो nest instrument है इसमें वो nest जो components है instrument box में यह divide screwdriver है इस screwdriver की help से हमारे जो परकार है या जो compass है इनके जो volt है नट volts है यदि यह delay हो जाते हैं तो इनको हम इस तरीके से यदि यह loose हो जाते हैं तो इनको हम इस तरीके से टाइट कर देते हैं ताकि जो हमारे पास है उसमें loose नहीं रहे इसके साथ में यह हमारे पास इसमें एक अलग से एक बॉक्स टाइप कर दिया हुगा है इस बॉक्स में हम एस्टा पैंसिल लीड रख सकते हैं इस तरीके से हम इसके साथ साथ हमारे पास एक एक यह चोटा शापनर है इस सबनर की हैल्प से जो हमरे पास लीड पैंसिल केserई ?' इस ताइब यह इंस्टाइब सरुमर्ट ? जो пиш लुक्स expecting एंसमों से वो सब के सब इसमें रखे रहते हैं और इसकी हेल्प से हम ड्रॉइंग की जो सारे ड्रॉइंग के जो पार्ट जो ड्रॉइंग का एक और इंस्ट्रॉमेंट वॉक्स होता है जो आर्किटेक्टर से इंस्ट्रॉमेंट वॉक्स होता है उसका भी हमारे पास एक के पीस सेंपल है उसको आपको दिखा रहे हैं। कि है यह यहां पर सब्रेस्स आपके मैं इसमें इसमेंन इस टाइप की इंस्ट्रूमेंट मैं इसमें ऑरकार है है यह अपना क्षायों परकार हैं डिवाइडर्स है यह बड़ा डिवाइडर छोटी बाइडर्स हैं यह चोटे डिवाइडर्स हैं चोटे परकार्स हैं चोटी साइज के लिए साल साथह इसमें extension रॉट है में एक्स्टेंशन रॉट है इस exeuktion देखेंगे स्ट्सक्राइब होता है इसमें दो ट्रेंगल होते हैं एक ट्रेंगल होता है जिसकी दौनों साइड से एक दूसरे से इससकी पर पुर्ण डिखरीस से कीर्ट से एक डिखुर्ण की जाते हैं मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं कि कैसे सेचे सब्सक्राइब की जाते हैं देखिए जैसे हमारे हमें प्राइब लाइन कीचना है जैसे माली जी हमारे पास यहां पर कि यह लाइन कीची रही है जैसे कि हमारे मैं यहां पर एक लाइन कीच रहा हूं और इस लाइन से यदि हमें पैरल लाइन कीचना है तो हम क्या करेंगे पहले हम इस वाले इंस्ट्रूमेंट को इसकी है कि इसको इस ये जो एक सैट इसक्वार है एक सैट करकिस लाइन से मिलाएंगे और हमारी यह लाएनों रहेंगी तो पछली लाइन में लाइन थी उसमें लाइन के पहसा है कि पीटेस्गेर की हेल्प से हम पैडल लाइन किए पैडल कृटकर Section हैं इस सेट स्क्वार की हेल्प से इस वाले कॉर्णर की हेल्प लेके हम किसी भी सर्किल को एक्वली 12 पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं और इसकी हेल्प लेके किसी ये चाहएंदे जो है दोगनों टाइप से मार्किंग होती है अगर हम यहां से करना है तो यहां से जील टुटू टूरी-4 तैपसे 180 डीगरी तक जाएगा यदि हम यहां से मेजर करना है तो यहां से जील व7 डीट डीगरी तक यहां मैं एक पॉइंट ले रहूं और इस पॉइंट पे मिरू को यहां से एक एंगल करना है environments 72 डिग्री का thur 7 इसाइट से भी डॉब हो सकता है स्वाइट से ढूरा सकता अब इस रिक्वार्मेंट के एक करने हम किस साइट से मैजर रख ना तो हम कमें इसको देखेंगे कि मोस्ट्री-जियो हम इंगल जो है इस साइड से ड्रौ करेंगे और यह टाइप से ड्रौ करने के लिए हम यहां से देखेंगे कि यह हमारे यहाँ जीरो है फन टू-ठी-ट्री-फौर और यह हमारे हाँ पर po 72 टीगरी हो जाएगा 72 टीगरी मार करने के बाद यहां हम इसक्ली सिसट को है इस टाइप से मिला देंगी तो यह जो एंगल है हमारा से बुन 2ड़ी के एंगल हो जाएगा सच्छा इस टाइप से प्रोटेक्टर से हम एंगल मेजर करते हैं इसके बाद जो हमारे पास नेध्ट इंट्रूमेन्ट है वह फ्रेंजकर्व जो होतेमाइबी मारकेट में अविलेवल रहते हैं इनकी ही नहीं पीस किनी दो से ज्यादा तीन पॉइंट है चार पॉइंट को स्मूथलि मिलाती है कर्व के फार्म में ये फ्रेंच कर्व जो ही मरकेट में जाते हैं फ्रेंच कर्व कि हर झाइम ले तीन पर में यह तने लीइड थेAIर में सायकोलॉइड यह चीहर ऍवाइस जीह इनलें इनके जो याथ को एएपनेश के डिफ्रेंट डिफेंट टाइप के फ्रेम को यूज करके कुरेंश को हम हम्हेश्ज ली को एप ऑसोगोड़ नियौत कर देते हैं इसके बाद पैंसल सब्सक्राइब में तीन टाइब की पैंसलिपनेश्ण यूज की जाती है तीन ग्रेट की पैंसल यूज की जाती है यह हमारे पास जो पैंसल्स है यह पैंसल्स है तीन ग्रेट की पैंसल्स है जो हमारे पास पैंसल होती है यह 19 ग्रेट की होती है लेकिन उनमेंसे केवल मातर हम यह 3 ग्रेट की पैंसल यूज़ करते हैं जैसे कि यह है यह 2H है और यह वी ग्रेट पैंसल है तो जो हमारे पास हम देखेंगे कि जो हमारी H 2H Pencil है यह सभ से ज्यादा Hard Pencil होती है और इस 2H Pencil का यूज हम वहां पर करते हैं जहाँ पर हम बहुत कम Constructions line draw करना है इस टाइब की line draw करना है जिनकी हमें जिनको हमें ज्यादा नहीं दिखाना है और H Pencil से हम एच पैंसिल को हम वहाँ पर यूज करते है जहां प Jake land कूई लिखना है कं अलफ़ा व tissलिकिना कोई नोट्स लिखना है और एक पैंसिल है वहाँपर यूज करते हैं जहांपर हमें किसी object की आउटर लाइन को ड्रॉ करना है तो वहां पर हम एच्वी पैंसिल का यूज करते हैं तो छात्रों ये इस टाइप से हम इंजिनिंग ड्रॉइंग में तीन पैंसिल रखना जरूरी होती है जो तीनों पैंसिल जो तीनों अलग-अलग ग्रेट की होती है वैसे अगर हम देख जो की इन्टीन फैंसिल नाइन्टीन ग्रेट में एबिलेल होती है जो की सबसे हाड़-घ्रेट होता है वह हाड़-ग्रेट एच नाइन से लेके एच फोर तक होता है फिर जो दूसरी कैटेगरी की जो पैंसिल्स होती है वो पैंसिल होती है मीडियम ग्रेट के पैंसिल्स जो मीडियम ग्रेट के पैंसिल्स होती है उनकी जो वैल्यू है 3 3S से लेके B तक होती है और तीसरा जो होता है soft grade, soft grade की जो pencils होती है उनकी जो value है 2B से लेके 7B तक होता है तो इस types जो हमारी pencils हैं उन pencil के total जो है 19 grades होते हैं और इन 19th grade की pencil में से only हम engineering drawing में ये 3 grade की pencil use करते हैं जो की मैंने अभी आपको दिखा रहा है 2H, H और H भी शात्रों अब इसके बाद हमारे पास जो है next instrument है उसका नाम है मैं हो स्केल तो नार्मली जो हमारे पास है, स्केल होती है ये जो हमारे पास है का है क्यूं? नारमली जो हमारे पास स्केल होती है यह दो साइज में स्केल आती है एक आती है छोटी स्केल जो 15 सेंटीमीटर की होती है और एक आती है बड़ी स्केल जो की जो है हमारी 30 सेंटीमीटर की होती है इस स्केल में हम देखें तो स्केल में हमारे पास दो टाइप के मेजरमेंट्स रहते हैं यह उपर वाला मेजरमेंट से वो सेंटीमीटर की में होता है वो जो नीचे वाला मेजरमेंट है यह इंच में होता है सो हमें जो भी वैल्यू मेजर करना है दोनों दोनों इनिट में हम अलग-अलग मेजर कर सकते हैं इसके अलाबर एक और स्केल होती है जिसे हम यह roller scale भोलते है इस roller scale एक combination से इसमें देखके भहुत सारे attachment है एक तो इसमें protector भी दिया हुआ है इसकेल भी दिया है और यह hole भी दिये हुगे है ठीक है साथे साथ यह roller scale है इसको roll कर करके हम एक जिगह से दूसरी जिगह parallel line कर सकते हैं किस सकते हैं इसके बाद जो हमारा नेक्ट इंट्रूमेंट है वह हमारा है डेस्टर डेस्टर जो हम यूज करते हैं और इसको रवर से रफ करते हैं तो रफ करने के बाद जो है वहाँ पर जो कच्रा आता है उसको हम डेस्टर या हैंट की या हमारा जो रुमाल है तो उसको हमें यूज करते हैं इसके बाद नेक्ट हमारा जो इंट्रुमेंट है वह रवर रवर का जो यूज हम इस टाइब के रवर यूज करना चाहिए जिसको यूज करने से हमारी जो सीट है वो काली ना हो वो डार्क ना पढ़े और प्रॉपर ली रफ हो जैसे कि मैं यह हाँ पर यह लाएन कीच रहा हूं इस लाएन को मिटाने के लिए मेरे पास यह रोवर है तो यह रोवर की हैं exacerbर शिफ्क हमारे चाहिए लाइंग वो एक सब्द Mai mats का काम जो होता है ड्रॉइंग सीटको बियोट के उपर फिट करना। जैसे कि यहां पर इस के बाद इस्टूडन नेस्ट जो हमारे पास ए इंस्ट्रूमेंट रोघ सी्ट रोऊंग् सीट जो यह हमारा पास यहां पे एड्रोइब्ल इस मारकेट में एड्रोइब्ल होती यह द्रॉइंग सीटे अभी जो हमारे पास ये अलग-इलग स्टेंडर्ड अलग-अलग desagnetion में ये मोस्टी यह द्रॉइंग सीट में девosium जूए memak इस में से जो हमारे पास अभी seat available है यह seat हमारी जो है यह A2 size की seat है A2 size की seat का मतलब है इसकी जो लंबाई है वो लंबाई इसकी 594 mm है और इसकी जो चोड़ाई है 420 mm है जो हमारी ड्रोइंग सीट पांट डिजिगनेशन में आती है पांच स्टेंडर्ड में आती है उसकी जो डिजिगनेशन से होते हैं वो होते हैं A0, A0 का मतलब होता है 441 into 1189 दूसरा जो डिजिगनेशन होता है वो ता A1 ज़िसका मतलब होता है 594 into 841 तीसरा जो डिजिगनेशन होता है ता determine a2 जिसकी value होती है 420 इंटू 594 चौथा designation होता है A3 जिसकी value होती है 420 इंटू 297 चौथा designation होता है A4 जिसकी value होती है 210 इंटू 297 तो स्टुडेंट्स यह हमारी ड्रॉइन सीट के designations हैं और इस designations में हमारी drawing sheet मार्केट में available होती है अब हम यहां पर देखेंगे कि हमार पास यह है जो drawing sheet है यह to designation की है जो नेश्ट हमारा इंटूमेंट है तो नेश्ट इंटूमेंट है drawing board छात्रों जो हमार पास drawing board बीजिगनेशन होते हैं जो ड्राइबोड का डेजिगनेशन होते हैं और जो बीजिगनेशन होते हैं और जो एजिरो साइज है उसके लिए जो drawing board का designation है वो B0 होता है और उसकी जो size होती है वो होती है 1500 into 1000 mm और जो A1 size की seat है उसके लिए जो designation होता है drawing board का वो drawing board का designation होता जिसकी value होती है 1000 into 700 mm और तीसरा जो designation होता है वो होता B2 जिसके लिए drawing board की size होती है 700 into 500 वो जो last जो board होता है जिसकी designation होती है B3 जिसकी जो value होती है वो तिए 500 into 350 है तो यह drawing board के designation है इसको हम बोलेंगे drawing board हम जाइद । ca Steoto का 8जis भाइद आहा वो साइब झादया ओ ड॔ जाईपिज के होते है जा इसimoस जाटपे चरीए गैजा जाड़े झाले वै लिए झालेंग above your area प्रचाइट साइज